Hi guys, so we are back with the new video guys, PYQ, Carbosolic Acids की बहुत ही interesting PYQ की वीडियो है, interesting क्यों? क्योंकि आये होए questions है, तो आपको एक आई डिया लग पाएगा कि क्या आने वाला है, further exam is, take a point of view जरूर मिलेगा, and इस lecture के बाद आपको NCRT से बहुत प्यार होने वहले है, क्योंकि मैं आपको दिखा होगी, so guys, without wasting time, let's start this lecture, so guys, इस session के हम शुनुआत करेंगे, J-Mains के 2015 में IOI questions के साथ, right, so guys, question को पुरा read करते हैं, and समझते हैं कि question हमसे demand क्या कर रहा है, in the presence of a small amount of phosphorus, aliphatic carbozolic acids react with chlorine or bromine to yield a compound, in which alpha hydrogen has been replaced by halogen, this reaction is known as what, guys, अगर आप लोगो नहीं इमांदारी की sensitivity पड़ी है, तो एक बर और और इसको read करो, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कुछ, in the presence of small amount of phosphorus, right, phosphorus की presence पे, aliphatic carbozolic acids, aliphatic carbozolic acids react with chlorine or bromine to give compound in which alpha hydrogen को एक CL, यानि की halogen, replace कर देता है, तो guys, इस reaction का mechanism तो मैं आपको जरूर बताऊंगा, जरूर, लेकिन guys, क्या आपको ये देखो, पहले screen पर, क्या guys, आप लोगों को कुछ याद आया, अगर आप लोग नोटिस करो guys, थोड़ा ध्यान से देखो, तो देखो यापन, ये आपका एक, ये आपका aliphatic carbozolic acid है, red phosphor presence की presence में guys, यहाँ पर हमारा halogen है, same same halogen है guys, ये हमारा alpha carbon, इस alpha carbon का एक hydrogen Cl के साथ replace होगा, और Cl जाकर यहाँ पर attach होता था, तो guys, कितना simple directly पूछा गया है, कि मतलब की भाई साथ, आप directly बोला है, कि aliphatic carbozolic, corred phosphorous और Cl2 के presence पर रियाग कराते है, अगर आप पे से कोई ऐसा ब तो don't worry, मैं भी mechanism बताता हूँ, लेकि पहले यह समझोगा, इसकी जिसने NCRT पड़ी हुई है, उसको तो तुरंत ही पता है, कि भाई साथ, red phosphorous और Cl2 के presence में, एक Cl alpha hydrogen को replace करता है, उस reaction का नाम है, hell, wall hurt, zilinski, guys, reaction, मतलब जिसने NCRT पड़ी हुई है, उसको तो तुरंत ही पता ह पड़ने में लगेगा, दुबारा री चेक करने में लगेगा, 30-40 सेक्ट में खतम, अब आते हैं थोड़ा सा इसकी study कर लेता है, कि यह particular जो reaction है, यह हुआ कैसे, तो मैं आप लोगों को थोड़ा सा इसका एक ideology दे देता हूँ, so guys, ध्यान से देखना, जैसे यहां पर guys, हम पर हमारा CL2 है, now focus करने वाली बात यह है guys, आप लोगों को याद होना चाहिए, कि C double bond O जो ग्रूप है, कार्बोनिल ग्रूप, इसके बगल जो कार्बन होता है, उसी को alpha carbon और इसे alpha hydrogen बोलते है, नहीं पता, तो अब जान लो, कि C double bond O के just बगल वाला carbon, alpha carbon और उसका hydrogen, alpha hydrogen, right, आज़े guys, जिसको mechanism पता है, वो skip कर सकता है, time waste करने की ज़रूरत नहीं है, जिसको mechanism नहीं पता, वो देख सकता है, right, sort of mechanism क्या, short of trick, एक जल्दी से बताने की, right, so guys, करना के, आप सब जान लो, कि भाईस, आप alpha carbon, छोले भडूरे खा के आता है, मतलब, उसकी guys, acidity बहुत high हो जाती है, acidity बहुत high, तो acidity high होने की वज़े से guys, वो अपना hydrogen को बड़ी आसानी से release कर देता है, क्या कर देता है, release, so guys, इस school मिला कि आप ऐसा समझ सकते हो, कि ये जो hydrogen को release करेगा, ये CL के साथ चला जाएगा, और यहाँ पर CL इस hydrogen को replace कर देगा, यही वो question में बोल रहा था guys कि alpha hydrogen को, जो halogen है, वो replace कर रहा है, आप लोग देख लोग किस तरह से, एक hydrogen जाके इस hydrogen को हटा आ रहा है, तो guys, school मिला कि इसका जो product आप लिखोगे, तो क्या लिखोगे, R, CH, guys, नीचे की तरफ एक welcome हो रहा है किसका, आईए जी, halogen, right, और बागी guys, rest of the thing is same, तो school मिला कि ये जो चीज हमने किया, sort of ideology लगा कि सर चीजे होती कैसे, but the thing is that guys, अगर किसी ने इसाटी को धंगजे पड़ा होगा तो भाई साब 30 seconds में हो जायगा, ठीक है, ठीक है, निकम्मो अगर इसाटी पढ़ लोगे ना, तो काम हो जाना, ये देख लो, अच्छा खाजा, right, तो चलो guys, इसे के साथ हमारा पहला कोशन तो हो गया, let us move to the next question, so next question क्या कहता है हमसे, next question ये कहता है कि यहाँ पर guys, अगर आपको दिख रहा है, यहाँ पर आपको काबोजली कैसेट दिख रहा है, eliphatic, ठीक है, LILH4 आ गया, the biggest question comes into the mind, ये LILH4 क्या है guys, तो guys, एक simple से याद रखो, LILH4 क्या करता है, LILH4, guys, reducing agent है, कैसे है, reducing, लाया, रे, लाया, hydrogen, लाया, मतलब, reduce करता है guys, क्या करता है, reduce, आपरीट करो, it is a strong, unselective reducing agent for polar double bonds, most easily a source of hydrogen, मतलब, लाया, रे, लाया, hydrogen, लाया, means, reduce करेगा, ठीक है, mainly guys, aldehyde, ketone, easter, carbozillic acids, chlorides, carbozillic acids, and forcerin के salts वगरा को reduce कर देता है, तो एक ideology guys, आपको लग दी, I hope, एक ideology आपको लग दी, right, now guys, the thing is that, कि अब इस question को आप लोग करते है, तो कह रहा है, कि हमारा जो carbozillic है guys, वो LILH4 के साथ रियाख कराएंगे, तो हम सब समझ गए कि sir, L LILH4 क्या करता है, reduce करता है, तो everyone knows very well, एक बार नहीं पता, तो मैं आपको बता दूँ guys, एक sort of, यहाँ पर guys, इन steps, यह steps अगर आपको याद रहेंगे, यह chart आपको sort of याद रहेगा, तो बहुत ही जादा beneficial रहेगा guys, यह chart क्या कहता है guys, कि अगर आप alcohol को guys, कि इसको alcohol को oxidize कर होगे, तो आपको aldehyde, या ketone में से कुछ मिलेगा, और इसको oxidize करोगे guys, तो carbozylic मिलेगा, so the thing is that, the thing is that, कि यह oxidation के steps है, oxidize किया, okay, oxidize किया, okay, but guys, अगर हम reduce करेंगे, reduce तो नीचे की तरफ आएंगे, reduce करेंगे, reduce करेंगे, नीचे की तरफ आएंगे, now guys, LILH4 कैसा था, strong है, strongest, तो carbozylic को direct किसमे, alcohol में पटक देगा, right, तो guys, the thing is that, कि यहाँ पर, सीधा अपना alcohol बनेगा, ना आगे देखना, ना पीछे देखना, सीधा alcohol को याद करना, ठीके guys, लिखना मार ना पढ़ देखना, पीछे, right, तो guys, कुल मिला कि carbozylic से सीधा याद गई, alcohol बना, now, ह tension नहीं ले लेगा, एक, एक step में बताएगा, direct कुछ नहीं लिखेगा guys, अब देखो ध्यान से, direct कुछ नहीं, right, अब देखो यहाँ पर, सुपल मिलागी guys, यहाँ पर अगर हम CH3, CH2, OH को, अगर हम PCL 5 के साथ रियाग करा है, तो कैसे करेंगे, guys, देखो, आगे बढ़ने से पर आपको PCL 5 का, अगर structure याद होगा ना, तो चीज़े बढ़ी असान हो जाएगी, P-Blocks में था, नहीं याद से, कोई बात नहीं, इसका ऐसे होता है, तीन CL guys, एक की access पे होता है, यानि की guys, तीन CL आपके, एक की guys, जैसे, एक 3 CL ये, एक की equatorial plane पे होता है, ठीक है, और guys, य ये 2 CL हमारे इस तरह से होता है, ठीक है, तो मतलब कुल मेला की guys, मैं simple words में बोलू, तो हमारे 3 CL एक plane पर होता है, और बाकी की 2 CL एक उपर होता है, और एक नीचे, यानि की 3 CL हमारे यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, और 2 CL उपर और नीचे, इसे equatorial बोलते है, और उसे axial ब रखना है, आपको याद यह रखना है, कि हमारा, जो हाइड्रोजन है, हमारा हाइड्रोजन, इस वाले CL को लेकर अलग हो जाएगा, okay sir, okay sir, क्योंकि यह bond कमजोर था, तो तूटेगा, वो ले, HCL अलग हो जाएगा, यह CS3, CS2 जो पार्ट है, इस पे एक positive charge कहा रही होगा, due to this oxygen negative, right sir, तो इस positive charge से guys, यह CL negative attach हो जाएगा, मतलब the thing is that guys, देखो कितना अराम से मैं इसको बनाऊँगा, कोई जल्दी बाजी नहीं, क्या, अराम से देखा, मतलब CH3, CH2 वो नीचे बटे CL के साथ बनेगा, यानि कि CH3, CH3, CH2 और हमारा हो गया CL, okay, एक हमारा HCL अलग हो गया, अब बचा क्या, बचा क्या, आप कहोगे sir, यहाँ पर तो बचा हुआ है Phosphorus, उसके 3 CL, और आपने बड़े मज़े में Phosphorus की 2-2 bond को तोड़ दिया, उसको satisfy तो कराईए, तो guys, उस 2 bond को satisfy कराने हमारा oxygen आएगा, तो guys, यहाँ पर लग जाता है, एक oxygen, यानि कि POCL 3, क्या बन ज दिखते, तो मैं आपको directly भी बता सकता था, कि यहाँ पर guys, यहाँ पर आप सीधा इसको alkyl halide बना दो, इस alkyl को halide के साथ जोड़ दो, बट एक थोड़ा ideology लग जाती, तो बड़ा सही रहता है, कुल मेला कि कि लॉंग टर्म investment करना बहुत better रहता है, subject to market risk, तो कुल मेला कि guys, HCl अलग होगा, यह CL इस carbon के साथ जाएगा, और यह oxygen इस P के साथ double bond O में लग जाएगा, right, so I hope guys, तो मैं directly लिखने जारो, कि sir, यहाँ पर alkyl halide बनने वाला है, मतलब guys, यहाँ पर यह CH3, CH2, CL बनने वाला है, right, rest guys, POCl3 वगदर अलग हो जाएगा, ठीक है, last step में guys, यह हम alcoholic QH, E2 elimination के through, यहाँ पर halogen को निकाल देगा, मतलब, अगर आपको E2 elimination नहीं पता, आपको यह सब terms में problem है, तो कोई tension लेने वाली बात थी, मैं आपको direct जुगाड़ बताता हूँ, आप ऐसा याद रखो, आप ऐसा याद रखो, कि अगर आपका यह alcoholic QH है, यहाँ इस alcohol अची double bond जरूर आता है, तो guys, इस HCL को Tata bye-bye कर दो, और यह double bond लगा दो, तो यहाँ नि कि CH2 double bond CH2, यहाँ इक कुल मिला गए, बैसे भ्याद रख सकते हो, alcoholic QH brings a double bond, क्या करता है, double bond लाता है, और आपको पता, यह halogen तो बड़ा अच्छा leaving group है, Tata bye-bye करने के लिए, तो हमेशा तय आरेला या हाइडरजन, वो भी तगड़ा, reducing agent है, काम होसे लिएक को alcohol में बटका रहा है, उसके बाद इस PCL 5 का हमें structure clear दा, तो हमने क्या किया, हमने बना लिया, बढ़िया, एक्जियल एक्विटोरियल को देख लिया, ठीक है, बढ़िया से देख लिया, देख लिया, सब टूटता है, तो कुल मिला के directly, अब जब practice हो जाएगी, तो directly लिख दोगे इसको, तो यहाँ पे CH2 CH2 CL हो गया, उसके बाद guys, alcoholic QH brings a double bond, तो कुल मिला के, HCL को गायब किया, और CH2 CH2 बन किया, हमारा final answer आगे guys, so I hope इसको note कर ले, है, note कर ले नगे, इसके साथ guys, let us move forward, okay, आग question है, right, in the Hoffman Bromamide Degradation reaction, the number of moles of NaOH and BR2, यह तो किज मजाक हो गया, यह तो वो बात हो गई, कि आपने मम्मी से पूछा कि मम्मी बता दो जड़ा, मम्मी का एक दिन आप टेस्ट लेने पहुच गया, ठीक है, मम्मी स्ट्रेस में, और आपने मम्मी से पूछा कि मम्मी चाय में कि चीनी पढ़ती है, और कितना शक्र पढ़ता है, उसी तरह से, यह पूछ रहा है कि, Hoffman Bromamide में, NaOH और BR2 के मोल्स कि इतने होते हैं, अगर कोई बच्चा, इमानदारी से उसमें चाय बना है, अच्छे से NCRT पढ़ी है, तो इसको यह याद होगा, कि इस particular Hoffman Bromamide में, हमारा 1 mol BR2 और 4 mol NaOH होता है, तो guys अगर यह याद नहीं है, तो नालायक पढ़ना शुरू कर दे, still time है, अच्छे से start करो करना, कुछ ना होने से तो कुछ तो अच्छा होगा, right, come on guys, तो इसका simple answer के, 1 mol BR2 and 4 NaOH, तो time waste के बिना, 1 mol guys हमारा BR2 and, यहाँ पर गिए देख सब तो guys, आग BR2 and Charler, यह option है, वा, चलो सही, यह बडी है, right, चलो guys, let us move forward without wasting time, okay, next question guys, आता हुआ 2017, 2017, 2017 में जही means पे आया होगा question है, अगर आपको यह बड़ा सा question दिख रहा है, तो पहले तो मैं आपको बता दुगाइज, एक बड़ा सा compound दिख रहा होगा, और कुछ tough tough चीजे दिख रही होगी मन में उलटी सी वाइफ जा रही होगी कि हम see थोड़ा ठहर रएफ तो यहां पर जिसे करऊ यहां पर डयाइवा Bowl इस मतलब सर मतलब राइज नाम बड़े और जर्शन छोटे बोलूँगा सर नहीं इसका काम भी, इसका काम भी reduce करना है, इसका काम भी reduce करना है reducing agent, मतलब नाम बड़ा बहुत है, वेडुगो पार आही है, मुद्तुसामी वेडुगो पार आही है, वैसा ही guys, डाय ऐसो बुदाल यूमिनेो हाइडरेट, बहुत बड़ा नाम है, लेकिन काम क्या है guys, go up औचान, अरे मेरा मतलब में काम क्या है हाइड्रोजन दे कर रिड्यूस करना तो कुल मिला के गाइस छोड़ा इसके बारे में study कर लेते हैं लिखा क्या है इस इस्टर्स क्या होते है गाइस आपको फटा है ना C1O H ठीक है यह क्या है काबोजाइलिक अगर इस H को हटाके यहां पर कोई कार्बन का गृप आ जाता है इस तरा तो यह Eastern बन जाता है मतलब ऐसा समझळो कि Estis का घर तोडने का ठेका इस ने ले रखाए मतलब Estis को रिड्यूस करने का ठेका इस ने ले रखाए Yes or no ञए है तो it is most useful for the reduction of the easter to aldehyde लेकिन गाइस इसका एक बड़ी खासी अधर द्यान से देखना it will not reduce the aldehyde further if only one equivalent is added मतलब further aldehyde को reduce करने नहीं चला जाता aldehyde पर रुख जाता है अगर आप इसका एक equivalent लेते हो तो इसका मतलब क्या है देखो जाधा time waste करेंगे नहीं वीडियो को short रखना है PYQs का वीडियो short रखना चाहिए ऐसा किसने कहा sir feeling गई थोड़ी सी तो कुल मिला कि guys the thing is that कि यहां पर आपको easter देख रहा है यह तो अब इसको तोड़ना है तोड़ेंगे कैसी sir क्या करेगा इसको यहां से बहुत simply break कर देगा break कर देगा break कर दिया sir यहां से break किया और दो चयां एक hydrogen इसको देगा से Co de heck hydrogen इसको तोड़ा बनाने जानओ घ्यांचे देखना है और अब यहां पर गई एक ओ को हमारा Тूटा हुआ है और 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 यहां पर यह तटक यहां पर डबल बांड ओँड weak के रिष्टों को हमने तोड़ दिया मतलब यह नमबरीं को यह इन दोनों को बीच नमबर कर दो चलो यह लुँ टू थी ए4 औड फाइफ तो वन और फाइफ के बीच में पॉंट तो यह वन था यह दो यह तो यह फॉर और फाइफ तो दिया अब तोड़ने के बाद की सुनकी कि बैलेंची को तो साटिस्फाइब करना पड़ेगा तो डाइवलेच क्या अगरता है है यह रिडियूस करता है गाईज नहीं करता अगर एक इक डाइवलेच लेते हैं तो अगर अगर ऑप्शन मैच करा है और 5-वे पे पे रिधाइभ, पहले है यह उप्शन है गैज मेरे इसाब से 1-2-3-4-5-5-वे पे रड़ेफ, मैच कर रहा है जिको अगरेगा अगरेंगा और यह धंक लेकले इसको मेंने थोड़ा खोल के लिखा इसने पैक करके लिखा शको बंग से लिक लीख ल है मतलब इसको और पैक कर लो मुझे नहीं लग लागre मुझे पूरा डाउट है मुझे पूरा डाउट है मैं इंस्पेक्शन मैं बैठाओगा अरे हाँ हाँ इंस्पेक्शन बढ़ा लेना लेकिन ध्यान से देखो गई यहाँ पर यह C O O H ही है और यहाँ पर ऊपर की तरफ एक O H और इधर की तरफ गाई इस तरफ राइट साइड आपका यह कार्बन तो टॉइंग और यहाँ पर यह दूसरे में C O ठीक है तो देख लो गाई यही हमारा भी है यही इनका भी है I hope guys आप लोगों को समझ में आया की डाई बेलेज का काम है नाम बहुत बढ़ा था दाई Isobutyl Aluminium Hydride काम है hydrogen देना राइट बास इतना सा ठीक है तो चलो गाई इसको नोट कर लो आगे बढ़ते हैं विद्ताउट वेस्टिंग टाइम राइट इसे वेस्टिंग टाइक है इन्वेस्टमेंट है अच्छी इन्वेस्टमेंट है ताइम ले भी लेगा तु ले ले कौन सा ठीक है Okay so okay next question comes into the house my god Kab आया पहले ओमाइग दोजरे ठारा जेई means before covid my god kya दिन थे रही अब दिखो which of the following compounds will be suitable for jidals my god naam say jidals ठकराल नाम से विलन लग रहे है ठकराल jidals अब पहली बात के इस थोड़ा nostalgia class 11 में हलका-हलका jidals थोड़ा-थोड़ा book में लिखा था ignore तो खतरनाक किया था right ignore तो खतरनाक करते हो जैसे कि youtube पे अच्छे content को ठकड़ा इंग्नोर करते हो ऐसे कि इंग्नोर तो मैं थोड़ा सा आपको याद देलाता हूँ कि jidals method thought जडाल गईस एक particular compound में nitrogen की कितनी percentage है वो जानने के रहता right to find out the percentage of nitrogen in the compound ये इसके लिए होता था अगर आपको नहीं पता तो याद आ गया होगा नहीं याद आया तो अब जान यी याद right असली pair वो होता है guys जो रोता नहीं है जब पता चल जाए सुईकार कर लेता है कि सर आज के बाद कोई पूछेगा कि जडाल क्या होता है हम बता देंगे कि it is used to detect कि कि कितना compound में nitrogen का percentage है लेकिन guys इसके थोड़े नखरे है नखरे मतलब guys nitrogen का percentage ये तभी पता सकता है जब nitrogen जो है वो दो form में exist करें क्या मतलब एक ही form जिसको बोलेगे मतलब guys या तो ammonia के form में exist करें ammonia या ammonium iron मतलब इनी दोनों form में exist करेंगा तभी ये जिडाल method काम में आएगा वदर नहीं आएगा तो nitrogen इस form में आजा या इस form में आजा तो मैं काम आ जाओंगा चाहे NH3 हो जाए चाहे Amine के form में हो जाए कहरे मैं तभी काम में आओंगा Amine के form में हो जाए लेकिन guys अगर ये इन form में नहीं है तो जडाल method be like we don't do that here ये हमारा business नहीं है मतलब guys lastly बोल दे रहा हूँ कि जडाल method nitrogen के percentage कितना है compound में बताता है लेकिन जब nitrogen इस form में हो या तो Ammonia या तो Amine या तो Ammonium इसके रावा नहीं तो guys सेलो option मैच करते है अगर guys option मैच कर रहा है तो देखो यहाँ पर Nitro है तो इसमें तो इसका business नहीं चलता Dysolium salt नहीं चलता guys यहाँ तो Nitrogen खुद compound में लगा है यहाँ पर भी नहीं चलेगा एक ही है guys जिसमें Ammon के form में आपको दिख रहा है वो पहला वाला है तो मुबारा को guys यह पहला है अब किसी को यह थोड़ी सी बात याद होगी तो मुश्किल से एक, दो, तीन, चार, पांच, साथ और नो, दस 10 seconds में काम खतम right guys 10 seconds कितनी तगडी investment है 10 seconds में 4 number oh my god यार अगर बात याद है कि जडाल method जो है वो इन दो इन लोग के लिए काम आते है तो बस नजरे फेरी टिक लगाया, चेक किया, आगे बढ़े आपको बस guys अपना time कहां बचाना है यह आपको देखना होगा, थोड़ा सा time investment सही जगा करनी है जैसे physics का paper linth या maths का आगया chemistry में जहाँ time बच सकता है बचाओ right, चार, तो guys note कर लो आगे बचता है okay, चार, so guys, इसे के साथ let us move forward अब एक बड़ा सा question आपकी screen पर guys दिख रहा है फिर से, बहुत ही बड़ा question है 2014 JEE means में आया होगा question है ठीक है, यार guys अगर थोड़ा सा mean mean आ रही है तो अपनी energy को high कर लो क्योंकि आप यह देखो कि questions कितने easy आते हैं papers में और plus N-C-E-R-T बे जाते हैं, आप लोग कहां पर अपना crush create करते हो आजू-बाजू-डोसी-पडोसी बड़ असली crush तो आपकी chemistry के N-C-E-R-T होनी चाहे है, यार मतलब जितना effort साथ डालोगे उतना effort सामने से मिलने वाले getting my point guys, getting, getting, getting equivalent काम होगा, right तो कुल मिला के N-C-E-R-T पूरी अच्छे से अपने को पढ़नी है चलो guys, अब इस question को read करते हैं 2014 में आय हुआ है on heating and elephatic primary amines okay, elephatic primary amines को अगर हम heat करते हैं, for example lehi लेते हैं, amines को अगर हम heat करते हैं, with chloroform अच्छा guys, एक बात यादत में ये chloroform वगरा हर जगा तो नहीं आता, लेकिन जहां भी आता है वहाँ तहल का मचाता है, पूरी anxiety में 2-3 जगा chloroform का mention है अगर आपने उन 2-3 जगा को ध्यान नहीं दिया अच्छा एक चीज़ और है, जैसे कुछ-कुछ कभी-कभी क्या होता है ये mechanism हमें नहीं समाझ आता है ज़रूरी ये mechanism करो यार, अभी मैं दिखा दे तो कुस ते का कि अभी पूरा mechanism आता है, तो well and good, इस moment पर अगर आपको mechanism नहीं समाझ आ रहे, तो you don't need to worry कम से कम ये देख लो कि वो reaction हो कैसे रहे, उसके नाम क्या है क्योंकि दिखो, आपके सामने में दिखा रहा हूँ, अभी आपको दिखा दो क्या आपको mechanism की सुरत है की नहीं आप देखना पर Imery Amine को chloroform के साथ र्याक कर आया Ethanolic potassium hydroxide, मतलब guys, KOH की presence पे ये बच्चा जिसने NCRT को दिल से पढ़ा होगा नलायक, उपर वाले से टर ये reaction NCRT में दिखा देता हूँ, देखो guys कारभीला माईन reaction, कारभीला माईन, oh my god ये कुछ उपर करके लिखा हूँ है guys, थोड़ा सा, कारभीला माईन आपको देख लेना कि हमारा Cynide की जगा guys, आइसो Cynide बनता है, क्या बनता है, RNC, ये तोड़ा सा अलग होता है, इसमें कुछ बात है, कुछ अलग जज़बात है guys, इसमें, क्या बनता है, RNC, प्लस Thrice of KACL, नेश्ट वो, टाइम इस करने की जुरत नहीं है, जिसको पता होगा, कि ये कारभील कारभीला माइन के बारे में बात कर रहा है, उसको तुरंद हिट कर जाएगा, कि यहाँ पर आइसो साइनाइट, अच्छा कई जैसे CN लग रहा होता, तो साइनाइट, लेकिन ये कनेक्टेट है NC से, किस से कनेक्टेट है NC, तो ये आइसो साइनाइट हो गया, क्या होगेगा प्राइमरी करता है, NC, तो कुल मेला कि guys, the thing is that, the thing is that, कि इसका जो आंसर होगा guys, वो बहुत ही clear है, कि हमारा एलकिल साइनाइट के आइसो साइनाइट, I want the firing guys, बहुत सिंपल है, चार नंबर जेब में, तुरत जेब में आगए, मतलब कुल मेला कि कही ऐसा तो नहीं कि और ग कि आगे बढ़ो, क्या जयन है guys, देख लो, direct direct है chloroform reaction NCRT, आप देख सकते हो, चार, तो, let's move guys, let's move, अब देखो guys, next, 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 AI triple E 2011, बहुत ही खतरनात में में लिखा है, पक्का ही ये question होगा हमारा यार guys, शकल देखो, शकल, NANO2, HCL 278 Kelvin, Dysonium Baba की जह, come on guys, Dysonium Baba की जह, come on, methods of preparation of Dysonium salts, सबको NCRT में याद होगा, Dysonium salt के बारे में हम सबने पढ़ा था, क्या था sir, कि अगर हमारा यहाँ पर guys, NANO2 के साथ किसको, अच्छा Dysonium होता कहे गई, आप लोगों को याद है, तो मैं आप लोगों को याद दिला देता हूँ, थुड़ा दिला देता हूँ, जैसे Dysonium chloride, ये इसका नाम होता है, थोड़ा आपको याद होना चाहिए, Dysonium क्या होता है, sort of, ठीके, तो कुल मिला के guys, अभी तर डिटेल में हम बात नहीं करेंगे, कुल मिला के, the thing is that, the thing is that, कि अगर आप, अगर आप, मैं जल्दी से याद दिला देता हूँ, अगर आप NH2 को, N NaNo2, NaNo2 और HCl के presence में react कराते हो, तो guys, पहली बात तो ये क्या बनाने वाला है, पहली बात तो guys, ये nitrous acid बनाएगा, जो बहुत ही ज़्यादा poisonous होता है, फिर वो react करेगा, मैं इतनी सारी बाते नहीं करूँगा, मुद्दे में आता हूँ, आपको याद क्या रखना है, ये nitrogen इस nitrogen के साथ मिल कर, मिलन करके N2 बना लेगा, sir, क्यों बनाता है, क्योंकि बहुत strong होता है, याद करो guys, P-blocks में पढ़ाता है कि di nitrogen बहुत stable होता है, तो आपको याद क्या से रखना है, अब देखो, NaP+, yes sir, Cl-, yes sir, तो guys, Na+, Cl- तो NaCl अलग होगा, okay sir, guys, Na+, Cl- अलग हो गया, nitrogen, nitrogen nitrogen साथ में आकर, क्या बना लेगा, N2, क्या बना लेगा guys, N2, हाँ sir, N2 तो बना लेगा, तो N2 में guys, हमारे 3 bond already हो रखे है, तो ये तो stable है, लेकिन guys, जब N2 अपना 4th bond बनाएगा, तो इसका 4th निकल जाएगा, मतलब कि अगर guys, N2 को आप इसके उपर बना दोगे, तो देखकर, हमारा guys, जो यहाँ पर इसी plus को देखकर guys, हमारा जो CL है, वो attract हो जाता है, क्या हो जाता है, attract, क्योंकि, इसकी उपर plus है, जिस तरह से school में छोटे में, कोई बच्चा वो धक्कन वाली, वो नहीं लाता था, जो हो देखिया कहते है, उसको box होता था, जो बड़ी त stable होता था, अलग से, तो यह अलग separate हो गई होगा, it is for sure कि इसने, अलग हो नहीं होना है, साथ में guys, इसके byproduct में NACL और H2O भी बनता है, उसको अप अलग से लिख सकते हो, ठीक तो चल, तो अब वापस आता है, यहाँ पर, और देखते हैं, पूरी picture को, so guys, question में क्या बोल र हैंगे, तुरन डाइजोनियम सॉल्ट बनेगा, डाइजोनियम सॉल्ट का मतलब क्या होता है guys, बेंजीन रिंक के ओपर, एक N2X, N2+, and X-, तुरन बनेगा, ठीक है, इसके बाद guys, CUCN के साथ रियाग करा रहे हैं, तो आप सबको पता होगा guys, की, वो जो उपर N2 है न, वो किस लिए है, अलग होने के लिए, क्योंकि वहाँ stable थोड़ी है, stable थोड़ी है, N2 को तो अलग हो नहीं था, right, वो जो X- है, वो किस के साथ अलग होगा, हमें पता है, CUCN पे प्लस होता है, CUCN प्लस उस X को लेके अलग हो जाएगा, एक है हमारा CN जो जाती है, बेंजीन के पर introduction होगा हमारे, एक CN का, तो आओ guys, अब आओ बच्चू, option match करे, आओ बच्चू, तुम्हें सिखाए, देखो, तो guys, जो हमारा A था, वो हमारा एक, बेंजीन, डाइजोनियम, और यहाँ पर CL था, तो बेंजीन, डाइजोनियम, क्लोराइड, यहाँ पर CL लगा लो, इसक क्या बना guys, B option क्या बना, बेंजीन है, और ऊपर guys, क्या लगा हुआ है, आपका एक, नाइट्राइल है, तो देखो, यहाँ पर यहाँ बेंजो, नाइट्राइल, तो किता सिंपल है guys, यह भी हमारा तुरन्त हो गया, यह था A triple E 2011, जब जैसे होता नहीं था, कि हमारे आपन में उसका नम पको है, मैं मजा करो, पाप लगे गहाँ है, A triple E, A triple E, A triple E, जब उसको बोलते हैं, तब कहीं यह question था, आप देख सकते हो, 2011 बहुत पुराना नहीं, तब आप कम से कम 20-20 साल के होगे, हम लोग 17-18, तो को बना के, guys, benzene, disonium, chloride and benzonitri is the product, time waste नहीं करके हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है, so, हाँ, guys, आप यहाँ देख सकते हो, कि देखो, यह हमारा के साथ, C-U-C-N के साथ, रिया करेगा, तो पर एक C-N आ जाता है, ठीक है, तो सारी चीजे, प्रूफ के साथ हम लेका है, आप तक हमें प्रूफ दो, प्रूफ नहीं, right, देखो, similar guys, इस एक और कोशे, अच्छा, एट रिपलीत, होजर दस, मतलब, इंसान आगे जाता है, हम लाइफ में पीछे जा रहे है, आप देख सकते हो, guys, वैसे सचा ही ही है, बजाग करा था, आगे बढ़ेंगे, तो guys, कुल में आके, जब हम इसको, एडिलीन को, N-A-L-O-2 के साथ, आगे, तो guys, हमारा सबसे पहला, I want the firing in my comment section, क्या Dizonium Salt बनने से कोई रोख सकता है, क्या हमारा Dizonium Salt बनने से कोई भी रोख सकता है, guys, क्या हमारा Dizonium Salt बनने से कोई भी रोख सकता है, ठीक है, नगरे ते, ठीक, फिर इसके बाद guys, इसमें कौन है, यहाँ पर हमारा जो पहला ह Dizonium Salt, तो, अचा guys, देखो, एक ही option, मुझे Dizonium Salt का देख रहा है, मतलब पहले से heat कर सकते है, एसे ही answer, नाइट्रो बेंजीन तो होगा नहीं, फिनोल तो होगा, मतलब, क्या examiner भी चाह रहा है, कि पहले काम हो जाए, चलो, कोई बास नहीं, एक और step बढ़ते है, HbF4 के तो, कर दिया sir, HCL भी अलग कर दिया, अब guys, आपको ध्यार क्या रखना है, लेकिन actually guys, पते है क्या होदा है, actually, पहले, एक एक step अगर करके बता हूँ, एक step में यह होदा है, कि पहले HCL अलग होता है, और BF4, अचा एक कानू, मैं भी एक step करके कर देता हूँ, ताकि आपको N2 को तो, लिख क्या है कि अलग होना है, क्योंकि वो stable N2, वो किसी के साथ क्यों रहेगा, अब boron की guys, आप लोगो को यादो कि boron के आउटर्मोस पे तीन electron होता है, अगर आप लोगो को यादो बच्छो, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, तो boron यानि कि 5, यानि कि 1s2, 2s2, 2p1, तो guys, boron के आउटर्मोस पे हमारे यहाँ पर 3 electron होता है, तो 3 electron का मतलब है, boron जो है, वो 3 fluorine को लेकर अलग हो जाएगा, तो कुल मिला कि guys, boron अपने 3 fluorine के साथ अलग होगा, यानि BF3 अलग हो जाएगा, ठीक सब, N2 अलग होगा, ओक सब, बेंजीन रिंग में guys, बस एक चीज बचेग कि आप गिन सकते हो, 4 fluorine में 3 गया तो 1 fluorine, तो guys हमारा product में 1 fluorobenzene भी है, तो मतलब जो हमारा A है, वो benzene diisonium chloride, और B जो है, वो fluorobenzene, वो तो हमें पहले ही पता था कि 4th option है, वो तो हमें इसे acting कर रहे थे, ना guys, हमें तो पहले ही पता था कि 4th option है, क्योंकि बेंजीन diisonium chloride, एक इसे हो है guys, आप जीक सब्सक्राइटी में यह पूरा, प्रॉपर, यह देखो, कहां गया, था guys, था, अब चेक करना, ठीक है, definitely था, next, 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 2013 का question है, 2013 का, ध्यान से सुनना, यह भी question, अगर अच्छे से दिख नहीं लग, तो मैं आपको रीट कर देता हूँ, An organic compound A, upon heating with NH3, gives B, ठीक है, मतलब किसी compound A को हमने NH3 के साथ रियाक करा, और उसको रियाक करा है, तो बना हमारा B, okay sir, B gives C, अच्छा, B C देता है, वा, An organic compound A, on reacting with NH3, gives B, on heating, अच्छा, on heating, मतलब B को heat करने पड़ C मिलता है, ठीक, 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 Reading issue guys, reading issue, ठीक है, okay, C in presence of KOH, KOH reacts with BR2, to give CH3, CH2, NH2, guys, ये आखरी में कुछ इसने देड़ शाने वाली बात कर दी, आप लोगने नोटिस किया है, आखरी में इसने कुछ क्या बोला, C in presence of KOH reacts with BR2 to give this, फिर से, C in presence of KOH reacts with BR2 to give this, फिर से, C in presence of KOH, ये वीडियो ने रिपीट कर र C in presence of KOH reacts with BR2 to give primary a mind, मेरे प्यारे खुबसूरत, खुबसूरत बोलना तो सही रहेगा वैसे, ठीक है, तो guys, focus करना यहां पर, अगर आप लोगों को याद हो, तो आप लोगों ने थोड़ी दर पहले एक reaction देगा था, guys, अगर आप लोग थोड़ा सा ध्यान से देखना, थोड नहीं नहीं लिया, तो कोई बात ही मैं ऐसी बता देता हूँ, guys, KOH की presence में, BR2 की presence में primary amine बन रहा है, क्या आप सब को पता है, guys, यह आप लोगों ने ध्यान दिया, KOH और BR2 की presence में, KOH और BR2, यहापे NUH है, KOH और BR2 की presence में, guys, KOH और BR2 की presence में, हमारा primary amine बन रहा है, तो क क्या यह for sure है हम कि यह Hoffman की बात कर रहा था क्या आप लोगों को कुछ-कुछ बात समझ बहरे गाइस क्या यह Hoffman की बात कर रहा था तो अब देखो कैसे एक-एक step में हम करते हैं देख लो गाइस फिर से BR2 और KOH की presence में हमारा primary amine मना रहा है तो यह तो Hoffman का काम है तो चलो गाइस एक काम करते हैं एक-एक step करके समझते हैं कि होता गैसे एक-एक step पर देखना गाइस एक-एक step पर एक-एक तालिया बजाएंगे तो देखो कुल में लाके यहां पर गाइस अगर हमारे दो काबन हैं और KOH और BR2 Hoffman तो Hoffman में एक चीज होती है गाइस बड़ी खास मैं डारेक्ली बताओंगा Hoffman में एक चीज बड़ी खास होती है अगर आपने नोटिस करो Hoffman में गाइस नोटिस करना यह चीज कि देखो मैं मेकानिसम नहीं थोड़ा सको शॉट रखोंगा यह R और यह NH2 का मिलन हो जाता है और बीच वाले C double bond को बाई-बाई-टाटा कर देते हैं ठीक है विदाओड मेकानिसम आप इसको ऐसे समझो यह R और NH2 का मिलन होता है और यह C double bond को बाई-बाई-टाटा तो कुल मिला के देखो guys R NH2 बना मतलब कि guys ठोड़ा ध्यान से देखना हमारा guys आप अगर आप नोटिस करो यह लिखा है CH3 CH2 NH2 Hoffman होने से पहले इस L kill group और यह NH2 group के बीच में जरूर C double bond होगा क्योंकि guys थोड़ा सा मैं जो समझाने की कोशिश करनो समझो guys Hoffman जब होता है Hoffman जब ये reaction हो जाता है तो ये C double bond वीच वाला गायब हो जाता है और ये R NH2 मिल जाता है तो मैं अगर reverse गाड़ी में reverse gear लगाओ मतलब पीछे जाओ पीछे C पर जाओ तो guys अगर मैं C पर जाओ तो क्या जरूर ये रहा होगा कि CH2 और NH2 यानि कि CH3 CH2 and NH2 and NH2 के बीच में जरूर से एक C double bond O group रहा होगा जी सब बिल्कुल guys reverse gear मार दी गड़ी चे reverse gear मार दी तब ही तो guys देखो ये वाला amine ये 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 alkyl group इसके साथ जुड़कर हमारा primary amine बना रहा है तो हम reverse gear है अब guys कुछ-कुछ आपको याद आ रहा होगा कुछ-कुछ याद आ रहा होगा guys अब उससे आप easily judge कर सकते हो कि यहाँ पर guys देखो CH3 CH2 C double bond O तो guys इस reaction की जो starting होगी वो obvious ही बात है आपको clear हो चुका होगा कि यहाँ से guys आप number of carbon check कर सकते हो तीन carbon है कितने carbon तीन तो जरूर है guys कि यहाँ पर हमारे तीन carbon यानि CH3 CH2 C double bond O यानि एक carbozalic acid होगा guys जिसको NH3 के साथ react कराया गया होगा और यह NH3 करेगा क्या इस hydrogen को लेकर यहाँ पर NH4 बना लेगा मैं एक काम करता हूँ इसको next line पर दिखाता हूँ थोड़ा अच्छे से मैं आपको पुरा reaction समझाता हूँ यहाँ पर guys क्या है चास्टस है देखो CH3 CH2 C double bond OH इसको guys हम करेंगे क्या इसको हम लोग ने NH3 के साथ react कराया अब यह reaction होती है reaction guys कुछ इस तरह से होती है कि nitrogen पर negative आपको पता है यहाँ पर यह hydrogen है यह अपने loan पर अगला के इस hydrogen को donate कर सकता है ठीक है donate करेंगे accept कर लेगा guys तो यहाँ पर होगा क्या यहाँ पर यह scene होगा CH3 CH2 CH3 C double bond OH CH3 CH2 CH2 C double bond OH and guys यह NH3 H के पास आके लग जाएगा तो हो जाएगा O NH4 क्या हो जाएगा O NH4 plus इसको guys आप ऐसे भी समझ सकते हो confused मत होना होदा कहें कि पहले यह H अपना निकालेगा ठीक यह NH3 उस H को donate करेगा ठीक है यह NH4 बन जाएगा आप confused मत होना कहें इस एकदम अराम से सुनना मैं इसको ऐसे बताता हूँ थोड़ा ध्यार से मुझे लग रहे है कि आप थोड़ा सा यहां पर confused हो रहे हो मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ sort of जैसे यह लिखा है और इसको NH3 के साथ रियाद कराता है यह इसको अलग कर सकता है क्योंकि यहां पर resonance हो रहा है तो यहां पर इस hydrogen को यह remove कर देगा बिल्कुल कर देगा तो जब यह hydrogen को remove करेगा तो वो NH3 अपना loan pair लाके इसको donate करके NH4 plus बन जाएगा और यहां पर oxygen minus है तो यह जाके उसके साथ attract हो जाएगा क्या हो जाएगा guys CH3, CH2, C double bond O और यहां पर यह NH4 आके इस minus के साथ attract होके NH4 plus बन जाएगा यह इसका reality पर मेकानिसम है जैसे हमने यहां पर इसको इस तरह से नहीं होता है पहले यह H निकलता है फिर NH3 donate करता है NH4 plus बनता है फिर आके minus plus का attraction होता है तो पहले एक एक सब इस लिए बता दिया ताकि आपको clarity रहे अब guys इसके बाद यहां पर क्या होगा इसके बाद guys यहां पर यह होने वाला है कि यहां पर हम इसको heat करते हैं यह हमारा A था फिर question में given था कि हम A को heat कर रहे है तो guys जब A को हम heat करेंगे तो यहां से पानी निकल जाएगा बहुत clear है So guys यहां पर क्या बनेगा CH3, CH2, C double bondo H2O remove कर दो guys यहां से तो क्या बचेगा हमारा क्या बचेगा H2O remove कर देंगा तो सिर्फ NH2 बचेगा और बच्चों फिर इसके बाद हम इसको KOH वगेरा और KOH and हमारा KOH and BR2 के साथ रियाग कराएंगे 4 mole KOH and BR2 के साथ तो guys यह C double bondo group का IAB हो जाएगा और यहां पर directly यह LK इस M1 के साथ attach हो जाएगा So बहुत struggle हुआ इसको बताने में लेकिन मैंने सोचा guys कि इसको पहले पूरा बता दो लेट मी शोओ यू गई तो इसका फिलाल जो हमारा आंसर आया वह क्या आया CS3, CS2, NH3 हमारा जो फिलाल आंसर आया guys वह क्या या से तीन कार्बन और यहां पर एक, दो, तीन और तीसरे पर काबोजरिक असर्ट तो guys जो हमारा फाइनल आंसर आया वह क्या आया हमारा यहां पर एक काबोजरिक था, हमने एक टिटिक कैसे किया था आगे से पीछे आया हम, हम आगे से रिवर्स गेस अलगाई, तो NH3 में H को डूनेट किया, यह NH4 बना फिर उसके पर guys उसको हीट किया, H2 निकला और फिर वो फोर किवच अब भी आडू के से रियाक करा के प्राइमरी एमाइन मना मतलब guys यहां से हम पीछे गए, हम यहां से पीछे जाके समझे थे, ठीक है पीछे हम गये थे, मतलब यह पता था, तो हमने बीच में C double bondo add किया, फिर हमें पता था कि heating से पहले जरूर इसमें water होता है, तो हमने water add किया, फिर उससे पहले हमें पता है guys कि NH3 से पहले यहां पर एक carbosalic acid होगा, तभी तो इसकी entry होगी, तो यहां पर guys यहां था एक carbosalic acid, तो आपको उल्टा आना था इस part ही है, चाल, तो I hope आप लोगों को समझ भाया, and guys the last, यहां पर हमारे पास जो question है, 2013 का J means का question है, यह भी काफी अच्छा question है, इसको भी ध्यान से देखो, compound C8H9BR, एक compound है guys, C8H9BR, C8H9BR, gives a pale yellow color precipitate when warm with alcoholic AGNO3, पहली पास guys, precipitate तब निकलता है, जब bond कमजोर होता है, और तूट जाता है, बतब, AGBR का precipitate तब ही बनेगा, जब यहां से BR तूट है, बियार अलग हो, बियार अलग हो, बियार अलग हो, तो guys, आप लोग पहले ही जानते हो, कि यह वाला BR अलग नहीं हो सकता है, क्यों, क्योंकि guys, यह वाला जो BR है, यह वाला जो BR, यहां से यह partial double bond करके resonance का sort of, इसके बास lower pair है, तो बना सकता है, तो यह BR को तोड़ना बड़ा तूटना पड़ेगा, कमजोर वाला भी आरी अलग होगा, तो ये तो रही तूटेगा, क्योंकि यहां पर resonance का factor आ सकता है, double bond partial, तो ये ये और ये option होगा, अब इसके बात गईज बोला है, कि oxidation of A gives acid, okay, मतलब हम एक oxidation करेंगे, तो acid मिलेगा, जो further anhydride बनाएगा, okay guys, anhydride का मतलब water निकाल लेगा, anhydride guys बनेगा, इसका मतलब ये आप सब को sure है, कि जरूर बगल बगल में हमारे carbozylic acids होंगे, guys, जरूर बगल बगल में, तभी तो हमारा anhydride बनता है, anhydride कैसे बनता है, H2O के removal से, oxygen पे negative, carbon पे positive, तो ये attraction, तो guys, anhydride कैसे, ये सबसे बड़ा hint था, question में सबसे बड़ा hint था, guys, यहाँ पर C double bond O, यहाँ पर यह आगया, यह O आगया, add C double bond, ये anhydride, तभी बनेगा जब ये अगल बगल हो, तो guys, obviously बात आप सब को समझ में आगे हो, अगल बगल हम बहुत सारे questions हमने किये, करीब 10 questions तो approximately किये, तो मैं आप सबसे request करता हूँ कि इन सारे questions को revise करना, और awesome videos हम बनाते रहेंगे, धेर सारी videos को, और ज़्यादा creative करेंगे, और ज़्यादा questions add करेंगे, और ज़्यादा interesting मनाएंगे, guys, तब तक के लिए revise करना, thank you so much for watching this video.